विज्ञान के 200 प्लस लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह आपका पार्ट टू है और इसके पीछे वाले पार्ट में हमने एक से लेकर के 20 तक आपको प्रश्न बता चुके हैं और इस वीडियो में हम बात करेंगे 40 प्रश्न तक, यानी कि आपको 40 प्रश्न इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगी और आपको 200 प्रश्न मात्र बताने वाले हैं, जिससे कि आपको संपूर्ण तैयारी हो जाएगी और उससे बाहर प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जब तक यह वीडियो समाप्त ना हो जाए तब तक आपको कहीं पे भी जाना नहीं है और हो सकता है तो आप कॉपी और कलम निकाल करके बैठिए और जो भी आपको क्वेश्चन और उसका उत्तर बता रहे हैं सब्जेक्टिव टाइप, वो आप लिखते जाइए। आइए देखते हैं प्रश्न क्या कह रहा है, लेकिन उसके पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से कर लीजिए, जिससे कि आगे से वीडियो हमारी मिल सके, नहीं तो आपकी तैयारी अधूरी रह जाएगी। और आपको बता दें कि अगर आप अपने पूरे सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव और मॉडल पेपर चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या आप प्ले स्टोर पे जाकर के mantu sir या dls education जो चैनल का नाम है सर्च कीजिएगा, आपको ऐप मिल जाएगी। आइए देखते हैं कि प्रश्न क्या कह रहा है आज का। तो प्रश्न कह रहा है कि H C L comma H N O three आदि जलीय विलयन में अम्लीय अभिलक्षण क्यों प्रदर्शित करते हैं, जबकि अल्कोहल एवं ग्लूकोज जैसे यौगिकों के विलयनों में अम्लीयता के अभिलक्षण नहीं प्रदर्शित होते हैं। इसका क्या कारण होता है? और काफ़ी बढ़िया यह प्रश्न है, अगर आपकी परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जाता है तो इसका उत्तर आप क्या लिखिएगा जिससे कि आपको पूरे पूरे अंक मिले, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको हम बताने वाले हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि 200 क्वेश्चन मात्र आपको हम बताएंगे सब्जेक्टिव, और वही सभी प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछी जाएगी। आपको इस प्रश्न का उत्तर पहले से आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको इस क्वेश्चन का आंसर जानना काफ़ी ज़रूरी है जिससे कि आपको और भी अच्छे ढंग से याद हो जाए। आइए बात करते हैं इसका सही सही उत्तर क्या होगा। तो देखिए H C L comma H N O three आदि जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन क्या करते हैं, बनाते हैं, जिसके कारण अम्लीय अभिलक्षण को प्रदर्शित करते हैं, जबकि अल्कोहल एवं ग्लूकोज जैसे यौगिकों के विलयनों में हाइड्रोजन आयन नहीं बनता है, जिसके कारण ये अम्लीयता के अभिलक्षण नहीं प्रदर्शित करते हैं या इसमें नहीं प्रदर्शित होता है। आप सभी पहले से जानते हैं कि जिसमें हाइड्रोजन आयन होगा वही हमारा अम्लीय होगा और जिसमें हाइड्रोजन आयन नहीं होगा वह हमारा क्षारीय होगा। तो आपने यहाँ पे देखा कि जो HCl होता है और HNO3 होता है उसके जलीय विलयन में क्या होता है, हाइड्रोजन आयन बनता है। लेकिन जो एल्कोहल होता है, ग्लूकोज होता है, उसके यौगिकों के विलयन में हाइड्रोजन आयन नहीं बनते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि वह अम्लीयता के गुण को अभिलक्षित नहीं करते हैं, यानी कि वह अम्लीय नहीं होते हैं। समझ में आया? अगर आपकी परीक्षा में आएगा तो आप क्या लिखिएगा। चलिए आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की।
देखिए अगला प्रश्न कह रहा है, और आपको बता दें कि देखिए आपको प्रत्येक चैप्टर के बढ़िया बढ़िया जो प्रश्न है आपको मात्र 200 ही क्वेश्चन में कंप्लीट हम करा देंगे, इसे बाहर नहीं आएगा बाबू, हम आपको पूरे गारंटी के साथ कह सकते हैं। चलिए तो बात करते हैं, प्रश्न कह रहा है अगला 22 नंबर प्रश्न, और इसके पीछे वाला वीडियो नहीं देखें, सारी वीडियो देखिए, और इसी तरह का वीडियो पाने के लिए क्या करना होगा, सब्सक्राइब करना होगा, तो भी वीडियो, तो ही वीडियो आपको आगे से मिलेगी। तो प्रश्न है कि अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है? जो अम्ल का जलीय विलयन होता है वह विद्युत का क्यों चालन करता है, आपको ये बताना है। देखिए क्यों करता है, देखिए तो अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है क्योंकि अम्ल जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करता है, जिसके कारण ये विद्युत का प्रवाह करते रहता है, यानी जिसके कारण विद्युत का प्रवाह होता है। बस आपको एक छोटा सा लाइन याद करके रखना है। क्या याद कर रखना है कि जलीय विलयन में ये क्या करते हैं, हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हैं। और अभी आपको हमने समझाया कि जिसमें हाइड्रोजन आयन होंगे वही होगी क्या चीज, अम्लीय होगी। समझ में आया? इसी के कारण ये क्या करते हैं, अम्ल का जो जलीय विलयन होता है वह विद्युत का क्या करता है, चालन करता है। समझ में आ रहा है? चलिए आगे बात करते हैं। देखिए छोटा छोटा आपको लिख करके बता रहे हैं, समझा रहे हैं, जैसे आपके कम समय में बढ़िया तैयारी हो जाए। और अगर आप इस तरह का आंसर लिखते हैं तो आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा, पूरा का पूरा अंक आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए बस आपको इतना ही करना होगा, अपने हैंडराइटिंग को बढ़िया से सुधार लेना होगा। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है कि शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्र के रंग को क्यों नहीं बदलती है? काफी बढ़िया प्रश्न है और इसका क्या सही उत्तर होगा आइए हम लोग जानते हैं। और आपको बता दें कि इसका नोट्स पीडीएफ जो चाहते हैं, जो स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये हमारे ऐप में अपलोड है, तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या प्ले स्टोर पे mantu sir या dls education जो भी लिखना चाहेंगे आप लिखिएगा तो आपके सामने वो आ जाएगा। चैनल का नाम लिखिए या मेरा नाम लिखिए mantu sir, आपको ऐप मिल जाएगी। आइए बात करते हैं इसका बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा। तो देखिए शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्र के रंग को नहीं बदलती है। क्यों? क्योंकि जल की अनुपस्थिति में HCl से हाइड्रोजन आयन उत्पन्न नहीं हो पाता है, सिर्फ जल की उपस्थिति में ही HCl से हाइड्रोजन आयन उत्पन्न होता है। यही कारण होता है कि शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस जो होता है वह शुष्क लिटमस पत्र के रंग को क्या करता है, नहीं बदलता है। समझ रहे हैं क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जल की अनुपस्थिति में, यानी कि जहां पे जल की उपस्थिति नहीं होगी वहां पे क्या करता है, हाइड्रोजन आयन नहीं उत्पन्न होता है, यानी कि नहीं हो पाता है। लेकिन जहां जल की उपस्थिति होती है वहीं पे जो होता है क्या होता है, तो हाइड्रोजन आयन उत्पन्न होते हैं। यही कारण होता है। तो आपको ये लिख देना है अगर आपकी परीक्षा में आएगा तो। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न के। काफी इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए अगला प्रश्न है कि अम्ल को तनुकृत करते समय यह क्यों अनुशंसित की जाती है कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, न कि जल को अम्ल में। आपको बोले ना कि चैप्टर वाइज आपको है, मतलब चैप्टर में जितना भी आपका बढ़िया बढ़िया प्रश्न है सारे इस वीडियो में हम आपको पूरे के पूरे 200 प्लस क्वेश्चन में आपको हम बता देंगे। और ऑब्जेक्टिव 300 प्लस क्वेश्चन समाप्त हो चुकी है और उससे बाहर प्रश्न नहीं आएगा, आपको वह जरूर देखना है। और मॉडल सेट का जो वीडियो है वो भी आपको देखनी है, जिससे कंप्लीट आपकी तैयारी हो जाए, कोई भी दिक्कत ना हो। तो देखिए, अम्ल को तनुकृत करते समय यह अनुशंसित की जाती है, यानी कि बताया जाता है कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, न कि जल को अम्ल में, क्योंकि जल को जल की सांद्र अम्ल में मिलाने से वह तीव्र अभिक्रिया करके विस्फोट हो कर सकते हैं, इसके दुष्परिणाम हो सकते हैं। इसलिए हमें कभी भी जल को अम्ल में नहीं मिलाना चाहिए, बल्कि हमें हमेशा अम्ल को जल में मिलाना चाहिए। आपको समझ में अब आ रहा होगा कि ऐसा क्यों होता है। जो सांद्र अम्ल होता है उसमें जब हम लोग मिलाएंगे तो क्या करता है, तीव्र अभिक्रिया कर लेता है, और तीव्र अभिक्रिया करने के बाद यह विस्फोट भी कर सकता है, यानी कि बहुत ज़्यादा यह खतरनाक हो जाता है। तो खतरनाक न हो इसके लिए बार बार यह बताया जाता है कि अम्ल को तनुकृत करते समय हमेशा क्या करना चाहिए, अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, न कि जल को अम्ल में मिलाना चाहिए। चलिए आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो देखिए अगला प्रश्न हम सभी का काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और प्रश्न देखिए कह रहा है कि अम्ल के विलयन को तनुकृत करते समय हाइड्रोनियम आयन यानी कि एच थ्री ओ प्लस की सांद्रता कैसे प्रभावित हो जाती है। क्या कारण है? काफी छोटा प्रश्न है और इसको ऑब्जेक्टिव टाइप में भी पूछा जाता है कि अम्ल को, अ, अम्ल के विलयन को तनुकृत करते समय हाइड्रोनियम आयन यानी कि एच थ्री ओ प्लस की सांद्रता कैसे प्रभावित हो जाती है। तो बस आपको क्या लिखना है, ध्यान से देखिए कि अम्ल के विलयन को तनुकृत करते समय हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता प्रति इकाई आयतन में कमी हो जाती है। क्या हो जाती है? बस कमी हो जाती है। अगर आपको ऑब्जेक्टिव में आएगा तो केवल लिख दीजिएगा जी प्रति इकाई आयतन में कमी, ये ऑप्शन रहेगा। आपको ऑप्शन दे सकता है प्रति इकाई आयतन में कमी, प्रति इकाई आयतन में अधिकती, अधिकता, ये सारी ऑप्शन रहेगा। तो उसमें आपको क्या करना है, आपको प्रति इकाई आयतन में कमी पे टिक करना है। लेकिन सब्जेक्टिव में आएगा तो सब्जेक्टिव में आपको इस तरह से आपको लिख देना है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला जो प्रश्न हम सभी का वो कह रहा है, जब सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन में अधिक क्षारक मिलाते हैं तो हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता कैसे प्रभावित हो जाती है, ये भी प्रश्न आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, ध्यान से देखिए। तो देखिए जब सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन में अधिक क्षारक मिलाते हैं तो हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता बढ़ जाती है। यहाँ पे क्या होती है, बढ़ जाती है। तो ध्यान से समझिए क्या होगी, यहाँ पे बढ़ जाती है, ठीक है। चलिए तो बस आपको यही लिख देना है और यह प्रश्न आपके और आपकी परीक्षा में सब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो इस तरह से लिखना है। अगर सब्जेक्टिव में ना पूछ करके ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो आपको, क्योंकि ये देखिए दोनों प्रश्न, ये दोनों जो प्रश्न आपको अभी अभी हमने बताया पच्चीस नंबर और छब्बीस नंबर, ये कहीं भी, भी पूछा जा सकता है, सब्जेक्टिव में भी और ऑब्जेक्टिव में भी। तो आपको हमने समझा दिया कि सब्जेक्टिव में आएगा तो कैसे लिखिएगा, ऑब्जेक्टिव में आएगा तो कैसे लिखिएगा, है ना। चलिए आगे बात करते हैं। और यह जो क्वेश्चन है देखिए काफी इंपॉर्टेंट है और सोचने वाला क्वेश्चन है।
हालांकि ये क्वेश्चन जो है हम बात करें तो उतना ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन यह जानना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप जान लेते हैं तो कई ऐसे प्रश्न सॉल्व कर देंगे और हो सकता है यह प्रश्न के अनुसार कई प्रश्न आपसे बन सकता है और कई प्रश्न इसके अनुसार पूछा जा सकता है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए आपको इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि आपके पास दो विलयन ए और बी है, आप पढ़े होंगे किताब का ही क्वेश्चन है कि विलयन ए की, देखिए यहाँ पे पीएच होगा, विलयन ए के पीएच का मान कितना है, छः है, एवं विलयन बी के पीएच का मान, यहाँ पे भी पीएच होगा, केवल पी छूट गया है, पीएच का मान आठ है। किस विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक होगी, इनमें से कौन जो होगा वह अम्लीय होगा और कौन क्षारीय होगा। तो आप सभी जानते हैं कि जिसमें हाइड्रोजन आयन की क्षमता अधिक होती है, सांद्रता अधिक होती है, वह क्या होता है, वह अम्लीय होता है। तो यहाँ पे ध्यान से समझिए इसका उत्तर क्या होगा, काफी छोटे में इसको समझाने का हम प्रयास किए हैं। देखिए विलयन ए का पीएच मान कितना दिया गया है, छः दिया गया है। तो जब छः दिया गया है तो किससे कम है, सात से कम है। तो आप सभी जानते हैं कि जिस विलयन की पीएच मान सात से कम होता है वह क्या होता है, अम्लीय होता है। और विलयन बी का जो पीएच मान दिया गया है आठ, वह क्या है, उसका पीएच कितना है, सात से अधिक है, है ना। ये अधिक वाला सिंबल है इस तरह से, मतलब कि जिधर मुंह ओपन रहेगा, खुला रहता है, उधर बड़ा वाला रहता है, और जिधर मुंह का रहता है बंद रहता है, मतलब इस साइड, तो ये छोटा वाला अंक रहता है, इसलिए इसको यहाँ पे सिंबल देख रहे थे यूज किया गया, ऐसा ना हो कि सिंबल में आपको दिक्कत हो जाए। चलिए गणित में आप पढ़े होंगे, कोई दिक्कत नहीं आपको हो रही होगी। तो देखिए बताया जा रहा है कि विलयन ए में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता क्या होगी, अधिक होगी। क्यों होगी अधिक, क्योंकि इसका विलयन का मान क्या है, इसके पीएच का मान क्या है, सात से कम है। तो सात से कम है, सात से कम का मतलब अम्लीय है। तो अम्लीय कब होता है, जब उसमें सांद्रता की अधिकता होती है तभी तो होता है ना। तो इसलिए क्या हो जाएगा, विलयन ए में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक होगी, तो जब अधिक होगी तो अम्लीय हो जाएगा। अतः हम कह सकते हैं कि विलयन ए अम्लीय होगा और विलयन बी जो होगा वह क्षारीय होगा। क्षारीय क्यों होगा, क्योंकि इसका पीएच मान आठ से सात से ज़्यादा है, तो सात से ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, ये क्षारीय हो जाएगा। समझ रहे हैं ना? हाँ, तो इस प्रकार से आपका आंसर होगा। तो आपने बहुत अच्छे से समझा होगा, उम्मीद करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। लाइक कर दीजिए बाबू, मजा आ रहा होगा आप सभी को, और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगता है। चलिए आगे बात करते हैं कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का विलयन की प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है। हाइड्रोजन आयन की सांद्रता जो होता है वह विलयन की प्रकृति पर जो होता है उसका क्या प्रभाव पड़ जाता है, आपको ये बताना है। तो ये प्रश्न आएगा, काफी बढ़िया प्रश्न है, तो ध्यान से समझिए इसका उत्तर क्या होगा। देखिए हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का विलयन की प्रकृति पर निम्न प्रभाव पड़ता है। जैसे जैसे हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ती है विलयन और अधिक अम्लीय होते जाता है। कहने का मतलब हो गया कि जैसे जैसे हाइड्रोजन आयन की क्षमता बढ़ेगी, यानी कि H plus जो है दिया गया आपको हाइड्रोजन आयन की सांद्रता क्या होगी, बढ़ेगी। जितना अभी आपको उसी समय समझा रहे हैं कि जिसमें हाइड्रोजन आयन की क्षमता यानी कि जिसकी हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक होती है वो अम्लीय होते जाता है, तो वही चीज़ आपको बताया जा रहा है कि विलयन और अधिक क्या हो जाएगा, अम्लीय होता चला जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपनी परीक्षा में प्रश्न का उत्तर लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। देखिए अगर आप बिल्कुल भी नहीं पढ़ाई किए होंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, संपूर्ण तैयारी आपकी हो जाएगी, क्योंकि एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ने वाले हैं, सारे क्वेश्चन आपको हम बताने वाले हैं। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि क्या क्षारीय विलयन में हाइड्रोजन आयन होते हैं? अगर हाँ तो यह क्षारीय क्यों होते हैं? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हाइड्रोजन आयन जिसमें होगा वह तो अम्लीय होगा, तो क्या यह कभी होता है कि क्षारीय विलयन में भी हाइड्रोजन आयन हो? और अगर हाइड्रोजन आयन होता है तो क्या हुआ, क्या होता है, वह क्षारीय क्यों होता है? तो देखिए क्या इसका उत्तर होगा, हाँ, लिखिएगा कि हाँ क्षारीय विलयन में हाइड्रोजन आयन होते हैं, क्योंकि क्षारीय विलयन में हाइड्रोजन आयन होते हैं, परंतु इसकी सांद्रता जो होती है वह क्या होता है, हाइड्रोक्साइड आयनों की सांद्रता से कम होती है, यह क्षारीय इसलिए हो जाते हैं। ध्यान से समझिए, अभी आपको समझ में नहीं आया होगा। देखिए ध्यान से, क्वेश्चन पूछ रहा था, क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। क्वेश्चन कह रहा था कि क्या क्षारीय विलयन में हाइड्रोजन आयन होते हैं, तो लिख दीजिएगा कि हाँ क्षारीय विलयन में हाइड्रोजन आयन होते हैं। अब पूछ रहा है प्रश्न कि अगर हैं, मतलब कि अगर हाँ तो यह क्यों क्षारीय होते हैं? तो देखिए यह इसलिए क्षारीय होते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या होती है कि जो हाइड्रोक्साइड आयन की क्षमता होती है, यानी कि O H minus, O H minus यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन की जो सांद्रता होती है वह ज़्यादा होती है। किससे ज़्यादा होती है? तो हाइड्रोजन आयन से ज़्यादा होती है, यानी कि H plus से। तो आप सभी जानते हैं कि H plus से अगर ज़्यादा होगा किसका, OH माइनस का, तो OH माइनस का ज़्यादा होगा तो वह क्षारीय हो जाएगा, इसलिए क्या होता है, यह क्षारीय होता है, ठीक है। इसलिए इसको लिखा गया है कि परंतु इसकी सांद्रता क्या होती है, यानी कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता क्या होती है, OH की, यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता से कम होती है। किसकी सांद्रता कम होती है? तो हाइड्रोजन आयन की। ध्यान से समझिए, हाइड्रोजन आयन की क्षमता अगर कम होगी हाइड्रोक्साइड आयन से, तो हाइड्रोक्साइड आयन ज़्यादा हो गया तो क्षारीय हो जाएगा, तो इसलिए वह क्षारीय होता है। लेकिन उसमें क्या होता है, हाइड्रोजन आयन होते हैं, लेकिन फिर भी उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है क्षारीय कहा जाता है। फिर भी क्या कहा जाता है, क्षारीय कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? तो आपने समझा कि वहां पे OH यानी हाइड्रोक्साइड आयन की जो क्षमता होती है वह इससे ज्यादा होती है। समझ गए होंगे आप। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो ये रहा अगला प्रश्न, और काफ़ी बढ़िया प्रश्न है और जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है अगर आप किसान के परिवार से बिलोंग करते होंगे तो। देखिए कह रहा है कि कोई किसान, कोई किसान खेत की मृदा की किस परिस्थिति में बिना बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या चौक यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग करेगा, किस परिस्थिति में, वो कौन ऐसा परिस्थिति होगा? तो देखिए कोई किसान खेत की मृदा को अम्लीय परिस्थिति में बिना बुझा हुआ चूना, बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या चौक यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग मिट्टी को उदासीन बनाने के लिए करेगा। जब वो अम्लीय हो जाएगा तो अम्लीय हो जाएगा तो उसे उदासीन करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसका उपयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अम्ल और क्षार जब आपस में मिलते हैं तो एक दूसरे को क्या कर देते हैं, वह उदासीन कर देते हैं और उसके फलस्वरूप लवण का निर्माण होता है। ये आप सभी भी जानते हैं। क्या होता है, अम्ल और क्षार आपस में जब मिलते हैं तो लवण का निर्माण करते हैं, लवण और जल का। और जब ये आपस में मिलते हैं तो यह एक दूसरे को उदासीन भी कर देते हैं। इसे उदासीन करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कभी-कभी आप देखते हैं कि खेतों में क्या होता है, बढ़िया से जो होता है वह अन्न नहीं पनप पाता है, उसका पौधा अच्छा खासा नहीं हो पाता है। जे अगर पिछले साल अगर, अ, एक क्विंटल दो क्विंटल अगर उसमें हुआ होगा तो उसकी अपेक्षा कम हो, हो जाया करता है, मतलब उसमें कि अनाज जो होती है अनाज कम निकलता है, इसलिए उसको हम लोग करते हैं क्योंकि उसमें अम्लीयता हो जाती है। अगला प्रश्न कह रहा है कि धातु क्या है। अब धातु वाला चैप्टर में हम लोग आ गए। धातु क्या है तो ध्यान से समझिए। धातु वे तत्व होते हैं जो इलेक्ट्रॉन खो करके धनायन बनाते हैं। धातु के बाह्यतम कोश में सामान्यतः एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। धातुएं चमकीली होती है और ठोस होती है। धातु ऊष्मा तथा विद्युत के क्या होते हैं, सुचालक होते हैं। अगर आपकी परीक्षा में आएगा, कई बार पूछा भी गया है कि धातु क्या होती है, तो धातु क्या होती है तो क्या लिखिएगा आप, ध्यान से सुनिए एक बार, आप एक बार और सुनिए कि धातु वे तत्व होते हैं जो इलेक्ट्रॉन खो करके क्या करते हैं, धनायन बनाते हैं। आप सभी जानते हैं जब इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो धनायन हो जाएगा। और धातु के बाह्यतम कोश में सामान्यतः एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं और धातुएं जो होती है वह चमकीली भी होती है और यह ठोस भी होती है। धातु ऊष्मा तथा विद्युत के क्या होते हैं, सुचालक होते हैं। और जिसमें इस प्रकार का गुण अगर पाया जाता है वही धातु कहलाता है। यही चीज आपको समझाया जा रहा था। तो आपकी परीक्षा में आएगा तो कैसे लिखिएगा आपने यहाँ पे देखा। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए, आप कॉपी पेन निकालिए, उस पर अगर याद कर लीजिए, हमारे बातों को सुने होंगे तो सुन लीजिए, याद कर लीजिए, एक बार नहीं होता है दो बार वीडियो को देख लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए कि हम क्या कह रहे हैं और उसी चीज़ को कॉपी पे लिखिए। इससे आपका क्या होगा, प्रैक्टिस होगा तो बढ़िया से याद हो जाएगा। आगे बात करते हैं कि अगर आपसे पूछा जाए कि तब अधातु क्या होती है तो उसके बारे में क्या लिखेगा। बोले थे ना आपको एकदम पूरी संपूर्ण तैयारी हो जाएगी। चलिए तो देखिए, अधातु वे तत्व हैं जो इलेक्ट्रॉन को लेकर के ऋणायन बनाती हैं, यानी कि जितना ज़्यादा उसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती जाएगी, वो क्या हो जाएगी, वो ऋणात्मक होते जाएगा, है ना। अधातुएं जो होती है, अधातुओं, अधातुएं परमाणु के बाह्यतम कोश में, यानी कि अधातुएं के परमाणु के बाह्यतम कोश में पाँच, छः, सात तथा आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो केवल क्या करते हैं, हाइड्रोजन आयन तथा हीलियम को छोड़ करके क्या होते हैं, अधातुएं ठोस, द्रव, गैस तीनों अवस्था में पाई जाती है। यह सामान्यतः ऊष्मा तथा विद्युत के क्या होते हैं, तो कुचालक होते हैं। एक बार और सुनिए क्या बता रहे हैं हम, ध्यान से देखिए कि अधातुएं वे तत्व हैं जो इलेक्ट्रॉन को लेकर के क्या बनाते हैं, ऋणायन बनाते हैं। ओके, अधातुएं परमाणुओं के बाह्यतम कोक्ष में पाँच, छः, सात, आठ इलेक्ट्रॉन होता है। जो अधातुएं होती है उसके बाह्यतम कोश में, अधातु के परमाणु के बाह्यतम कोश में क्या होती है, पाँच, छः या सात क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। केवल हाइड्रोजन तथा हीलियम को छोड़ करके क्या होता है, अधात्वीय ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्था में पाई जाती है। और यह सामान्यतः क्या होता है, ऊष्मा तथा विद्युत के कुचालक होता है। तो अगर आपसे कोई पूछे या परीक्षा में आए जहाँ पे भी, तो आप क्या लिखिएगा, अपने यहाँ पे समझा। आगे बात करते हैं, और काफ़ी ज़्यादा बार प्रश्न पूछा गया है ये वाला और ये वाला, यानी कि खनिज क्या है, अयस्क क्या है। तो ध्यान से समझिए कि खनिज किसे कहते हैं, अयस्क किसे कहते हैं, काफी, अ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बच्चों में क्या होती है इसको लेकर के ये दिक्कतें बनी रहती है कि समझ में नहीं आ रहा है कि खनिज और अयस्क क्या है। तो ध्यान से समझिए, देखिए खनिज पृथ्वी के अंदर पाए जाने वाला वह प्राकृतिक पदार्थ है जिसमें धातुएं के यौगिक पाए जाते हैं, जैसे कि मैग्नीज और बॉक्साइट। क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिए कि खनिज पृथ्वी के अंदर पाए जाने वाला वह एक प्राकृतिक पदार्थ होता है जिसमें धातुएं के यौगिक पाए जाते हैं, धातु के यौगिक पाए जाते हैं। जैसे बात करते हैं तो मैग्नीज हो गया, बॉक्साइट हो गया इत्यादि हो सकता है। और अब हम लोग समझते हैं कि अयस्क क्या होता है, क्योंकि ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चौंतीस नंबर प्रश्न देखिए, तो ध्यान से देखिए, अयस्क वह खनिज होता है। अयस्क क्या होता है? अयस्क वह खनिज होता है जिनसे धातु का निष्कर्षण लाभप्रद हो और जिनमें धातु की मात्रा अधिक हो। सभी अयस्क खनिज होते हैं, परंतु सभी खनिज अयस्क नहीं हो पाते हैं। वह खनिज जो सस्ते से सस्ते विधि से किसी तत्व को प्राप्त करते हैं वह तत्व का अयस्क कहलाता है। क्या कहलाता है? जो सस्ते से सस्ते विधि से किसी तत्व को प्राप्त करते हैं वही हम लोगों का क्या कहलाता है, वह तत्व का अयस्क कहलाता है। तो आप इतना आप लिख दीजिएगा परीक्षा में तो कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है, है ना। पहले आप लिखिएगा कि अयस्क वह खनिज होते हैं जिनमें धातु का निष्कर्षण लाभप्रद और जिनमें धातु की मात्रा अधिक हो। सभी अयस्क तो खनिज होते हैं, लेकिन कभी यह नहीं हो सकता है कि सभी खनिज अयस्क हो, ऐसा कभी भी नहीं होता है। और वह खनिज जो सस्ते से सस्ते विधि से किसी तत्व को प्राप्त करते हैं वह तत्व का क्या कहलाता है, अयस्क कहलाता है। ओके, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट तो ये वाला प्रश्न है, गैंग किसे कहते हैं, है ना। गैंग किसे कहते हैं, पैंतीस नंबर प्रश्न। तो समझिए, कि पृथ्वी से प्राप्त खनिज अयस्कों में मिट्टी, रेत आदि जैसी कई अशुद्धियां होती है जिन्हें ही हम लोग गैंग कहते हैं। काफ़ी आसान है, काफ़ी छोटा, और यही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, तो ध्यान से समझिए कि पृथ्वी से प्राप्त खनिज, पृथ्वी से प्राप्त खनिज अयस्कों में मिट्टी, रेत आदि जैसे कई अशुद्धियां पाई जाती है। जब मिट्टी से प्राप्त उसे की जा रही है तो कई प्रकार की अशुद्धियां होगी, जैसे मिट्टी हो गया, रेत हो गया, है ना, और उन्हें ही हम लोग क्या कहते हैं, गैंग कहते हैं। तो यह परीक्षा में आएगा तो आप आसानी से लिख दीजिएगा। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो देखिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है कि धात्विक या धातु कर्म क्या होता है। देखिए कई बार क्या होता है आपके परीक्षा में पूछ दिया जाता है और पूछा भी गया है कि धात्विक क्या है, और कई बार पूछा जाता है कि धातु कर्म क्या है। तो देखिए इन दोनों का नाम एक ही है, तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इसके लिए हम दोनों नाम यहाँ पे टाइप कर दिए हुए हैं। तो देखिए बताया जा रहा है कि अयस्क से धातु का निष्कर्षण करने तथा धातुओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया को धात्विक या धातु कर्म कहते हैं। धातु कर्म या धातु क्या कह, किसे कहते हैं? तो अयस्क से धातु का निष्कर्षण करने तथा तथा धातुओं को प्राप्त करने की विधि को क्या कहते हैं हम लोग? धात्विक या धातु कर्म कहते हैं। समझ में आ रहा है आपको कि धात्विक या धातु कर्म किसे कहते हैं? हाँ, बहुत बढ़िया बात है। तो इसी तरह का पाने के लिए वीडियो संपूर्ण तैयारी करने के लिए, जिससे कि आपको बेहतर तैयारी हो सके, तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं पहले कर लीजिए, जिससे कि वीडियो मिले। लाइक करके, शेयर करके और हमें नीचे कमेंट जरूर कीजिए। जितने भी लोग देख रहे हैं वीडियो को, जितने स्टूडेंट देख रहे हैं, कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लग रहा है। अगला क्वेश्चन है कि निस्तापन क्या किसे कहा जाता है? काफी बढ़िया प्रश्न है, तो ध्यान से देखिए। कार्बोनेट अयस्कों को वायु की अनुपस्थिति में अयस्क को गर्म करके ऑक्साइड में परिवर्तित करना निस्तापन कहलाता है। देखिए काफी छोटा रूप में आपको हम बता दिए हैं और कई जगह इसे बड़ा बड़ा रूप में बताया जाता है, है ना, जिससे कि दिक्कत होती है। देखिए ध्यान से समझिए कि कार्बोनेट अयस्कों को वायु की अनुपस्थिति में, कब? वायु की अनुपस्थिति में अयस्कों को गर्म करके ऑक्साइड में परिवर्तित करना ही हम लोगों का निस्तापन कहलाता है। बस इतना छोटा है और याद करके रख लीजिए कि कार्बोनेट अयस्कों को वायु की अनुपस्थिति में अयस्कों को, को गर्म करके ऑक्साइड प्रवृ-, ऑक्साइड में परिवर्तित करना, ऑक्साइड में यानी कि बदलना हम लोग का क्या कहलाता है? निस्तापन कहलाता है। समझ में आ रहा है? चलिए बहुत बढ़िया बात है। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न हम सभी का कि अयस्क का समृद्धिकरण क्या होता है। अयस्क का समृद्धिकरण क्या होता है उसके बारे में हम लोग आइए जानते हैं। तो देखिए अयस्कों में से अवांछनीय अशुद्धियों को दूर करने की प्रक्रिया को अयस्क का समृद्धिकरण कहा जाता है, यानी कि समृद्धिकरण या सांद्रण कहा जाता है। कई बार ऐसा होता है आपकी परीक्षा में कि पूछ दिया जाता है कि अयस्क का सांद्रण क्या होता है, तो आप सोच में पड़ जाते हैं कि अयस्क का सांद्रण नहीं बताया गया है, या कभी ऐसा होता है कि पूछ दिया जाता है कि अयस्क का समृद्धिकरण क्या होता है। तो ये दोनों बात तो याद करके रखिए कि दोनों बात एक ही होता है।
कि अयस्कों में से अवांछनीय अशुद्धियों को दूर करने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, अयस्क का समृद्धिकरण या अयस्क का सांद्रण कहते हैं। तो यह प्रश्न आएगा तो इसे अच्छे ढंग से लिख दीजिएगा अपनी परीक्षा में, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए और हो सकता है तो एक से दो बार आप इस वीडियो को देखिए, क्योंकि देखिए अगर आप स्कूल कोचिंग में जाते हैं तो क्या होता है, टीचर एक बार कह देते हैं उसको फिर वो दोबारा नहीं कहेंगे, कि, क्योंकि जब तक आप नहीं पूछेगा तब तक ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन ये बहुत बढ़िया आप लोगों के लिए है कि अगर आप ऑनलाइन क्लास कर रहे हैं और वीडियो को अपलोड किया जा रहा है तो आप लोग जो ज-, मतलब आप लोग को जितना बार हो सकता है, आपसे जितना बार हो सकता है, नहीं समझ में आ रहा है कि क्या कहा जा रहा है तो वीडियो को पीछे करके और उसको फिर उस बात को सुन सकते हैं, समझ रहे हैं। चलिए तो इस तरह से तैयारी कीजिए। चलिए अगला प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भर्जन क्या है, कई बार पूछा गया है और ये समझते हैं कि भर्जन क्या होता है। निस्तापन तो आपने समझा, ये पूछा जाता है कि निस्तापन और भर्जन क्या होता है, तो निस्तापन के बारे में तो हमने आपको बता दिया। अब बात करते हैं भर्जन के बारे में कि भर्जन क्या होता है। काफ़ी छोटा परिभाषा लिखे हैं लेकिन काफ़ी मजेदार जो है इसका उत्तर है। तो देखिए ध्यान से कि सल्फाइड अयस्कों को वायु की उपस्थिति में, यहाँ पे क्या कहता है, सल्फाइड अयस्कों को, और किसकी उपस्थिति में, तो वायु की उपस्थिति में गर्म करके ऑक्साइड में परिवर्तित करना, यानी कि ऑक्साइड में बदलना जो है वही हम सभी का भर्जन कहलाता है। क्या कहलाता है, वही हम लोग का भर्जन कहलाता है। यानी कि सल्फाइड अयस्कों को वायु की उपस्थिति में गर्म करके जब उसके ऑक्साइड को हम लोग परिवर्तित कर देते हैं यानी कि बदल देते हैं तो क्या कहलाता है हम सभी का, वही हम सभी का भर्जन कहलाता है। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो 40 नंबर प्रश्न हम सभी का कह रहा है और आज की इस वीडियो में बस इतना ही क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, 40 मात्र 40 ही प्रश्न, क्योंकि आपको 20-20 प्रश्न हम एक वीडियो में कवर कराने वाले हैं जिससे कि आपको बेहतर तैयारी हो सके। तो ध्यान से देखिए, कह रहा है कि धातु का परिष्करण क्या होता है, और इसमें पूछा जा रहा है एक और प्रश्न कि धातु की जो परिष्करण है उसकी कितनी विधियां हो सकती है। तो ध्यान से समझिए कि अधातु, अशुद्ध धातुओं को शुद्ध करना धातु परिष्करण कहलाता है। अगर बात किया जाए कि धातु परिष्करण क्या होता है तो देखिए अशुद्ध धातु को शुद्ध करना हम लोग का क्या कहलाता है, धातु का परिष्करण कहलाता है। और धातु के परिष्करण की बात करते हैं तो इसकी चार विधियां होती है। मतलब आपके प्रश्न में अगर पूछा जाए आपके परीक्षा में कि धातु परिष्करण क्या है और धातु परिष्करण की कितनी विधियां है, तो आपने जाना कि अशुद्ध धातु को शुद्ध करना धातु परिष्करण कहलाता है। काफी आसान है कि अशुद्ध धातु हो गया उसे हम शुद्ध कर देंगे तो धातु परिष्करण कहलाएगा। और इतना ही छोटा आपके परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, आपको पता नहीं रहता है क्योंकि आप एक भी, एक भी बार पढ़े नहीं होते हैं, इसलिए कह रहे हैं कि आप प्रतिदिन वीडियो देखिए जिससे कि दिक्कत ना हो। और इसमें पूछा जा रहा है प्रश्न कि धातु परिष्करण की कितनी विधियां होती है, तो देखिए धातु परिष्करण की जो होती है वो चार विधियां होती है। पहली विधि की बात करते हैं होती है कि परिसमापन, दूसरा विधि होती है आसवन, तीसरी विधि होती है कि विद्युत अपघट्य परिष्करण और चौथी विधि होती है जोन परिष्करण विधि। अब इन विधियों के बारे में नहीं पूछा जा रहा है इसलिए हम इन विधियों के बारे में नहीं बता रहे हैं, क्योंकि इन विधियों के बारे में अगर पूछा जाएगा कम से कम डेढ़ दो पेज में हो जाएगा।
है ना। तो यहाँ पे नहीं पूछा जा रहा है, जितना पूछा जा रहा है उतना ही जवाब देना है। और आपको याद रखिए कि इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, बस आपको पूछा जाएगा तो शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा जाएगा। लेकिन अगर समय बचता है, अगर कहिएगा, ज़्यादा बच्चों का कमेंट आता है कि सर सभी विधि के बारे में आप हमें बता दीजिए जिससे कि बढ़िया से हम लोग पढ़ लें, तो हम आपको बता देंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए। इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, जिससे कि आगे से आने वाले सारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को फिर यहीं पे एंड करते हैं। जितने वीडियो नहीं देखे आप सारी वीडियो देखिए संपूर्ण तैयारी करने के लिए, और ऐप को डाउनलोड कर लीजिए जिससे कि आपकी तैयारी बेहतर हो सके।